नमस्कार, वंदे मातरम, जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube platform RAJASTHAN CLASSES पर। देखिए दोस्तों, आज हम बात करेंगे इसमें कंप्यूटर की नहीं करते जीव विज्ञान की बात करेंगे इस वीडियो में, और ये वीडियो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगी दोस्तों। हर सब्जेक्ट के महत्वपूर्ण प्रश्न मैं आपको दे रहा हूं जो कि आप जरूर पढ़ने की कोशिश करें, और दोस्तों ये क्वेश्चन जरूर आपके बनने के चांसेज है। तो देखिए दोस्तों, आज अपन जो क्वेश्चन पढ़ेंगे अति महत्वपूर्ण प्रश्न और परीक्षा पर आधारित प्रश्न होने वाले हैं। चलिए तो बिना टाइम वेस्ट किए अपन स्टार्ट करते हैं। इस क्लास को कंप्लीट जरूर देखना, और मेरे भाई बहनें यदि आपको अच्छी लगे वीडियो तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और शेयर वगैरह भी ज़रूर कर लीजिएगा। पहली बार है तो चैनल पे सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सुबह नौ बजे, शाम को नौ बजे और दिन में भी क्लासेज होती है, तो तीनों टाइम जुड़ने के लिए हमारे साथ सब्सक्राइब कर लीजिए। पहला प्रश्न ये है कि इनमें से किसमें प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है मेरे दोस्तों, ये बताना है। और बड़ा ही सिंपल सा प्रश्न है, दालों में या सब्जियों में या फिर मूंगफली में या फिर सोयाबीन में। जी हाँ, तो सोयाबीन हो जाएगा आपका राइट आंसर दोस्तों। बहुत ही सिंपल प्रश्न है, पहले ही प्रश्न, प्रश्न से सभी भाई बहन सही आंसर करेंगे तो बिल्कुल है जो सभी के सभी सही होने के चांसेस रहेंगे, क्योंकि बिल्कुल है जो मनोबल के साथ आगे बढ़ेंगे। नंबर दो प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, व्यापारिक शर्करा का उत्पादन होता है गन्ने के तनों से, मधुमक्खियों के छत्तों से या फिर रासायनिक संश्लेषण से या उक्त सभी। देखिए दोस्तों, व्यापारिक जो शर्करा का उत्पादन होता है ना, वो आपका ए ऑप्शन गन्ने के तनों से हो जाएगा दोस्तों। बहुत ही सिंपल प्रश्न है, ठीक है। व्यापारिक, व्यापारिक शर्करा का जो उत्पादन होता है वो आपका गन्ने के तनों से होता है। चलिए अब जिन भी भाई बहनों ने ए ऑप्शन किया उन सभी का राइट होगा। अब नंबर तीन क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, जरा ध्यान देंगे दोस्तों। देखिए इसमें एडवांस कमी होगा आपके लिए, टेस्ट है, आप पूरी क्लास जरूर देखना क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। नंबर तीन कि फरूला पौधे के किस भाग से हींग प्राप्त की जाती है। दोस्तों हींग कहाँ से प्राप्त होती है ये प्रश्न कर लिया जाए तो फरूला पौधे से होती है, ठीक है। अब ये फरूला पौधे के किस भाग से होती है, पर्ण से, फल से, जड़ से या तने से, कौन से भाग से होती है? तो इसका राइट आंसर जो जाएगा आपका जड़ के साथ, C option is the correct answer. बिल्कुल दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला प्रश्न उसी प्रकार से, निम्न में से विटामिन सी का स्रोत जो है वो कौन सा है? विटामिन सी का स्रोत कौन सा है दोस्तों ये बताना है। बड़ा सिंपल प्रश्न है, साइंस वाले भाई बहन तो बिल्कुल सिंपल से बता देंगे।
राइट आंसर क्या जाएगा? गूगल या हल्दी या फिर सफ़ेद मूसली या फिर आंवला। तो देखिए दोस्तों आंवला हो जाएगा राइट आंसर यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा? आंवला। बिल्कुल जो भी भाई बहन आंवला बता रहे हैं उन सभी का राइट होगा। अब अपन आगे बढ़ते हैं, निम्न में से विटामिन सी का स्रोत जो है आंवला हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, पुरुषों में पुरुषत्व की कमी होने पर उपचार में प्रयुक्त होता है, राइट आंसर क्या जाएगा? जल्दी से बताएंगे। हल्दी, सफ़ेद मूसली, अदरक या फिर है जो आंवला। देखिए दोस्तों पुरुषों में पुरुषत्व की कमी होने पर उपचार में प्रयुक्त किया जाता है सफ़ेद मूसली, ठीक है। बी ऑप्शन करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो भी भाई बहनें बी ऑप्शन बता रहे हैं। चलिए इस, इसी प्रकार अगला प्रश्न देखते हैं। मलेरिया उपचार में प्रयुक्त कुनैन औषधि प्राप्त होती है। देखिए दोस्तों जो ऐसा प्रश्न कर लिया जाए कि कुनैन औषधि जो है ये कौन से रोग के लिए प्रयुक्त होती है, तो आप करेंगे मलेरिया। अब यहाँ पे प्रश्न बनता है कि मलेरिया उपचार में प्रयुक्त जो है कुनैन औषधि कहाँ से प्राप्त होती है? पौधे की जड़ से, पौधे के पुष्प से, आ, या फिर पौधे की साल से, या फिर पौधे के बीज से। देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका राइट आंसर जाएगा साल के साथ, बिल्कुल सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर भी इसे लॉक कर दीजिएगा। चलिए बहुत बढ़िया, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे जरा ध्यान देंगे। निम्न में से कौन सा पादप तेल उत्पादक नहीं है? निम्न में से कौन सा जो पादप है तेल उत्पादक नहीं है? सोयाबीन, अ, या फिर नारियल या कपास या अरहर। देखिए दोस्तों यहाँ पे निम्न में से कौन सा पादप तेल उत्पादक नहीं है, तो अरहर नहीं है, ठीक है। तो बिल्कुल यहाँ पे डी ऑप्शन बताने वाले सभी भैया बहनों का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन देखते हैं आपका क्या आता है, देखिए जरा, इमारती काष्ठ वृक्ष का कौन सा उत्तक होता है? देखिए दोस्तों पारिस्थितिकी तंत्र से भी यहाँ पे प्रश्न बनेंगे। इमारती काष्ठ वृक्ष का कौन सा उत्तक होता है? प्राथमिक, द्वितीयक, प्राथमिक। देखिए यहाँ पे एक जाइलम भी है, एक फ्लोएम है, ठीक है। तो प्राथमिक जाइलम या द्वितीयक जाइलम या प्राथमिक फ्लोएम या द्वितीयक फ्लोएम, राइट आंसर जाएगा हर भाई हर बहन का। यहाँ पे देखिए दोस्तों यहाँ पे इमारती काष्ठ वृक्ष का द्वितीयक जाइलम उत्तक होता है, मतलब कि बी ऑप्शन राइट आंसर होगा, इसको लॉक कर देना दोस्तों। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे है, अश्वगंधा व अफीम के पौधों के किन किन भागों से औषधीय महत्व के पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं? फल तथा बीज, फल तथा मूल, कच्चे फलों का दूध तथा मूल, या मूल तथा कच्चे फलों का दूध। देखिए दोस्तों ये प्रश्न बड़ा इंपॉर्टेंट है साहब। राइट आंसर मूल तथा कच्चे फलों का दूध हो जाएगा। अश्वगंधा व अफीम के पौधों के किन किन भागों से औषधीय महत्व के पदार्थ प्राप्त किए जाते हैं? एक तो मूल से और कच्चे फलों के दूध से। बिल्कुल दोस्तों राइट आंसर आपका डी ऑप्शन जाएगा। लॉक कर देंगे ना सभी के सभी, बहुत ही बढ़िया, अच्छी बात है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, जरा ध्यान देंगे, गोसिपियम किस पौधे का वैज्ञानिक नाम है? गोसिपियम जो है ये किस पौधे का वैज्ञानिक नाम है? बड़ा सिंपल है, कपास होगा, पटसन होगा, जूट होगा या सन होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे कोई गलत नहीं करेंगे, बहुत ही सिंपल प्रश्न है। गोपी, गोसिपियम जो है ये कपास का वैज्ञानिक नाम है। किसका है साहब? कपास का वैज्ञानिक नाम है। अगला प्रश्न देखते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़े तो ये प्रश्न देखते हैं कैसा आता है। ये है आपका अगला प्रश्न, पूछा ये जा रहा है किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है चालक की लंबाई पर, चालक के अनुप्रस्थ कट के क्षेत्रफल पर, चालक के पदार्थ पर या चालक के आकृति पर। देखिए दोस्तों बड़ा सिंपल सा प्रश्न है, यहाँ पे राइट किसी चालक का विशिष्ट प्रतिरोध निर्भर करता है, वो करता है दोस्तों आपका देखिए पदार्थ पर, चालक के पदार्थ पर करता है दोस्तों यहाँ पर निर्भर, ठीक है। तो सी ऑप्शन को आप क्या कर देंगे, लॉक कर देंगे। ये क्वेश्चन भी बड़ा इंपॉर्टेंट लग रहा है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे, शुद्ध शहद सुरक्षित रह सकता है कुछ दिनों तक, ऐसे प्रश्न भी पूछे जा सकते हैं दोस्तों। शुद्ध शहद जो है ये कुछ दिनों तक रह सकता है या कुछ माह तक, कुछ वर्षों तक या हजारों वर्षों तक। देखिए दोस्तों आपका डी ऑप्शन राइट होगा, हजारों वर्षों तक जो है ये शुद्ध शहद रह सकता है। बिल्कुल दोस्तों राइट आंसर आपका डी ऑप्शन के साथ जाएगा। अगला प्रश्न ये रहा आपकी स्क्रीन पे, जरा ध्यान देंगे। ये लो, अब देखिए रेशम कीट पालन का प्रचलन सर्वप्रथम किस देश में हुआ था दोस्तों? रेशम कीट पालन का प्रचलन जो है ये सर्वप्रथम किस देश में हुआ? इस क्लास को कंप्लीट देखना दोस्तों क्योंकि इंपॉर्टेंट क्लास है। राइट आंसर चीन होगा, भारत होगा, इंग्लैंड होगा या जापान, तीनों में से लास्ट तीनों नहीं होंगे, चीन हो जाएगा। ए ऑप्शन राइट होगा। रेशम कीट पालन का प्रचलन सर्वप्रथम चीन में हुआ। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ चुका है, जल्दी से जवाब बनेगा। मछली पालन से प्रमुख रूप से क्या प्राप्त किया जाता है दोस्तों? भोजन। देखिए मछली पालन के प्रमुख से प्रमुख रूप से क्या प्राप्त किया जाता है? भोजन या औषधियां या प्रसाधन या उर्वरक। मेरे दोस्तों बहुत सिंपल प्रश्न है, यहाँ पे कोई भाई बहन ऐसा नहीं कि गलत बताएंगे। ए ऑप्शन आपका राइट आंसर जाएगा, भोजन हो जाएगा। मछली उत्पाद, मछली पालन से केवल और केवल भोजन का जो किया जाता है अधिकतर प्रमुख रूप से, ठीक है, पूछा यह जाता जा रहा है आपसे। तो दोस्तों अगला प्रश्न भी आपके स्क्रीन पे आ चुका है, अब देखते हैं जवाब कौन कौन देते हैं। सबसे पहले किससे विटामिन युक्त तेल प्राप्त होता है? विटामिन युक्त तेल जो है ये किससे प्राप्त होता है? इनमें से राइट आंसर कुक्कुट जाएगा, मछली जाएगा, मछली जाएगा या गाय जाएगा या फिर है जो मधुमक्खी जाएगा। दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर क्या जाएगा?
बी ऑप्शन को आप लॉक कर देंगे दोस्तों। बिल्कुल सिंपल प्रश्न है, मछली हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, मधुमक्खी पालन एपीकल्चर है तो मुर्गी पालन क्या कहलाता है? इसमें भी कोई गलत नहीं करेंगे, बहुत सिंपल प्रश्न है। मछली पालन देखिए, मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं तो मुर्गी पालन को बहुत ही सिंपल है, एंटोमोलॉजी नहीं कहते साहब, एनिमल कल्चर भी नहीं कहते, पोल्ट्री कहते हैं। सी ऑप्शन सभी का राइट होगा यहाँ पे, है ना। ये तो अपने पढ़ा ही होगा ना टेंथ में। बिल्कुल दोस्तों ये टेंथ के लेवल के ही प्रश्न है। हम यदि वहाँ पे बहुत ही अच्छे तरीके से और उस, उस क्वेश्चंस को कंटिन्यू रखते हैं तो आज है जो हमें ये नौबत ही नहीं आती, बट वही आते हैं लगभग कॉम्पिटिटिव एग्जाम में। चलिए देखिएगा नंबर सत्रह, दीमक, तितली, मक्खियों आदि के अध्ययन को क्या कहा जाता है? दीमक हो गया, तितली हो गई, मक्खियों, ये तीनों जो हो गई, इन तीनों के एक साथ, इन तीनों को एक साथ करें तो इसके अध्ययन को क्या कहा जाता है दोस्तों? ठीक है, तो राइट आंसर एंटोमोलॉजी होगा, आर्निथोलॉजी होगा, एपीकल्चर तो होगा नहीं, एंट्रोलॉजी भी नहीं होगा। तो दोस्तों यहाँ पे आपका ए ऑप्शन राइट होगा, एंटोमोलॉजी। ठीक है, बिल्कुल इसे याद रखेंगे, सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है, असत्य क्या है? ठीक है, तो दोस्तों असत्य इनमें से क्या हो जाएगा, राइट आंसर बताएंगे। राइट आंसर क्या जाएगा, निम्न में से असत्य को आपको बताना है। नंबर अठारह, देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन सबसे इंपॉर्टेंट है। मधुमक्खी पालन को एपीकल्चर कहते हैं, रेशम कीट पालन को सेरीकल्चर कहते हैं, मत्स्य पालन को पिचिकल्चर कहते हैं दोस्तों। तो जो है अश्व पालन को एक्वाकल्चर नहीं कहते। यहाँ पे आपका असत्य जो है हॉर्स ब्रीडिंग हो जाएगा। बिल्कुल दोस्तों अगले क्वेश्चंस को देखते हैं। अगला जो क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है नंबर उन्नीस, देखिए रेशम का कीट किस पौधे की पत्तियों पर रहता है? रेशम का कीट जो है किस पौधे की पत्तियों पर रहता है? शहतूत की पत्तियों पर या पीपल की पत्तियों पर या बरगद की पत्तियों पर या फिर बेरी की पत्तियों पर? सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों आपकी स्क्रीन पे। देखिए यहाँ पे शहतूत की पत्तियों पर हो जाएगा ये ऑप्शन। कौन नहीं जानते साहब रेशम का कीट किस पौधे की पत्तियों पर? शहतूत की पत्तियों पर ही रहता है ना। चलिए बहुत बढ़िया, अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। देखिए दोस्तों राइट आंसर क्या जाएगा, निम्न में से असत्य क्या होगा? तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आपका राइट आंसर जाएगा किसके साथ जाएगा, जल्दी से बताएंगे। देखिए एंटोमोलॉजी कीटों का अध्ययन, एंटोमोलॉजी कीटों का अध्ययन, मिर्मोकोलॉजी जो है चींटियों का अध्ययन दोस्तों, और कार्निलोजी, कार्सिनोलॉजी जो है केकड़ों का अध्ययन है। तो दोस्तों इनमें से असत्य आपको बताना है और असत्य आपका डी ऑप्शन ही होगा। मकड़ियों के अध्ययन को नीडोलॉजी नहीं कहते हैं, तो दोस्तों एरेकनोलॉजी कहते हैं। क्या कहते हैं? एरेकनोलॉजी, ठीक है, बिल्कुल ये क्वेश्चन भी बड़ा इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे ऐसे प्रश्न दोस्तों, ये कल्चर वाले बिल्कुल याद रखेंगे। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन, फर्न क्या है? ये फर्न जो है ये क्या है, बस इतना सा प्रश्न है। ब्रायोफाइटा, टेरिटो, टेरिडोफाइटा या स्पर्मेटोफाइटा या इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों ये है आपका फर्न टेरिडोफाइटा है, मतलब बी ऑप्शन राइट आंसर जाएगा बिल्कुल। दोस्तों अगला प्रश्न देखते हैं नंबर 22 आपके स्क्रीन पे, निम्न में से सजावटी पौधा कौन सा? दोस्तों ऐसे प्रश्न भी बन सकते हैं कि निम्न में से सजावटी पौधा कौन सा है, बोनसाई, कैक्टस, सकुलेंट या फिर, आ, या फिर उपरोक्त सभी। दोस्तों यहाँ पे आपका उपरोक्त सभी ही होगा, बोनसाई है, कैक्टस है, संकुलेंट है, सकुलेंट है, ठीक है। तो, अ, जो सजावटी पौधे हैं वो तीनों के तीनों सजावटी पौधे हैं दोस्तों। और जिन भी भाई बहनों ने थ्योरी क्लास पढ़ी है या थ्योरी में पढ़ा है उनको ये पता होना चाहिए। बहुत ही सिंपल प्रश्न है दोस्तों। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। देखिए पचा हुआ भोजन किसकी दीवार द्वारा अवशोषित किया जाता है? बक्कल केविटी, जठर या गुदा या फिर इलियम। देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन ही इंपॉर्टेंट है सब। राइट आंसर, पचा हुआ जो भोजन होता है किसकी दीवार द्वारा अवशोषित होता है? तो इलियम की दीवार द्वारा अवशोषित होता है दोस्तों, इलियम, ठीक है बिल्कुल दोस्तों इस क्वेश्चन को याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं नंबर 24 क्वेश्चन। देखिए देखते हैं यहाँ पे कौन कौन भैया बहनें जल्दी जवाब देंगे। मनुष्य के आमाशय में मानव शरीर में पाचन के लिए कौन सी सहायक ग्रंथि उपयुक्त होती है? बक्कल केविटी, जठर, यकृत या पैंक्रियाज। यहाँ पे पैंक्रियाज है, यहाँ पे यकृत है। राइट आंसर किसके साथ जाएगा जल्दी से बता देंगे। ये क्वेश्चन थोड़ा सा बड़ा है और बिल्कुल जठर हो जाएगा दोस्तों। क्या हो जाएगा? जठर हो जाएगा। बिल्कुल सिंपल प्रश्न है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। देखते हैं दोस्तों इस क्वेश्चन में देखते हैं कौन कौन बताते हैं। कई कार्बोहाइड्रेट, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन व वसा का पूर्ण पाचन कहाँ होता है? राइट आंसर क्या जाएगा?
जल्दी से आंसर बनेगा जठर, आमाशय, छोटी आंत या फिर बड़ी आंत। देखिए दोस्तों इसमें आपका जाएगा छोटी आंत के साथ सी ऑप्शन आपका राइट आंसर जाएगा। बिल्कुल देखिए प्रश्न को पढ़ लीजिएगा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन व वसा का पूर्ण पाचन कहाँ होता है? छोटी आंत में होता है दोस्तों, ये याद कर लेना। और जिन भी भाई बहनों ने सी ऑप्शन बताया उनका राइट होगा। अगला प्रश्न नंबर 26, सुपर फास्ट कर ले क्योंकि बिना टाइम वेस्ट किए, यहाँ पे एडवांस भी नहीं है। वृक्क की संरचना एवं कार्यात्मक इकाई है कौन सी है? न्यूरॉन है, कोशिका है, जाइगोट है या नेफ्रॉन है? राइट आंसर किसके साथ जाएगा? देखिए दोस्तों वृक्क की संरचना एवं कार्यात्मक इकाई जो है इनमें से कौन सी है? न्यूरॉन, कोशिका, जाइगोट या नेफ्रॉन? डी ऑप्शन नेफ्रॉन हो जाएगा राइट आंसर। जो भी भाई बहन नेफ्रॉन बता रहे उन सभी का राइट होगा, बाकी वाले भी इसको लॉक कर देना क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न। अगला प्रश्न नंबर 27, कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया निम्न का केंद्र होता है किसका? श्वसन क्रिया का, वसा संश्लेषण का, या फिर प्रोटीन संश्लेषण का, या फिर स्टार्च संश्लेषण का। दोस्तों राइट आंसर क्या जाएगा जल्दी से बताएंगे नंबर 27 का, और श्वसन क्रिया हो जाएगा दोस्तों राइट आंसर। ठीक है, क्रिया ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट होगा, लॉक कर देना इस क्वेश्चन को। अगला प्रश्न, भोजन को ऊर्जा में बदला जाता है। अब ये तो पता होगा ना, इतना तो याद होगा ना, है ना। तो देखिए भोजन को ऊर्जा में बदला जाता है लवक द्वारा, केंद्रक द्वारा, माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा या लाइसोसोम द्वारा। बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है, माइटोकॉन्ड्रिया होगा मेरे दोस्तों, बिल्कुल सी ऑप्शन राइट आंसर। भोजन को ऊर्जा में बदला जाता है वो किससे? माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है और ये है मोती का निर्माण होता है, मोती का निर्माण होता है ऑस्टर में, ऑक्टोपस में, लेमिंग लीडन में या इनमें से कोई नहीं। मोती का निर्माण दोस्तों कहाँ पे होता है? ऑस्टर में, ऑक्टोपस में, लेमिंग लीडन में, इनमें से कोई नहीं। मेरे दोस्तों ऑस्टर में होता है ना, ये मैं क्वेश्चन शायद आपको पहले भी बता चुका हूँ। ए ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर जाएगा सभी का। चलिए अगला प्रश्न नंबर 30 आपके स्क्रीन पे, कांकोलॉजी के अंतर्गत किसका अध्ययन होता है? ये दोस्तों अध्ययन वाले प्रश्न मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ, ये याद कर लेना सारे के सारे। कांकोलॉजी के अंतर्गत अध्ययन होता है मोलस्क व उसके शैलों का, या फिर कृमियों का, या कीटों का, या बिच्छुओं का। राइट आंसर दोस्तों इसमें आप सभी का जाएगा ए ऑप्शन, मोलस्क व उसके शैलों का। दोस्तों ए ऑप्शन बिल्कुल सिंपल प्रश्न है। ठीक है, अगले प्रश्न को देखें तो जवाब आप सभी देंगे देखिए जवाब देंगे। अगला क्वेश्चन ये रहा, स्पंज का आर्थिक महत्व क्या होता है दोस्तों, ये बताना है। बड़ा सिंपल सा प्रश्न है, राइट आंसर जाएगा तो किसके साथ जाएगा। नंबर 31, 40 क्वेश्चन अपन पढ़ लेते हैं जल्दबाजी में। देखिए दोस्तों राइट आंसर क्या होगा इसका, देखिए सही जवाब होगा उपरोक्त सभी, 31 का डी ऑप्शन। देखिए बाथ स्पंज के रूप में प्रयोग, आ, सजावट के रूप में भी, समुद्र किनारे के क्षेत्रों में लोगों की जीविका का साधन भी है, तो बिल्कुल राइट है, स्पंज, स्पंज जो है सही है। नंबर डी ऑप्शन राइट होगा। अब नंबर देखिए दोस्तों यहाँ पे नंबर 32 क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे, केंचुआ किस वर्ग का सदस्य होता है? अब, आ, संघ प्रोटोजोआ का, संघ पोरीफेरा का, ए और बी दोनों का, या फिर संघ एनेलिडा का। देखिए दोस्तों यहाँ आपका राइट आंसर जाएगा डी ऑप्शन के साथ, संघ एनेलिडा हो जाएगा। जो भी भाई बहनें स्टार्ट से जुड़े हैं बहुत बहुत आभार, जो बीच में जुड़े हैं उनसे निवेदन रहेगा क्लास को स्टार्ट से जरूर देख लेना ताकि आपके सारे क्वेश्चन जो है क्लियर हो सके। वर्मी कंपोस्ट खाद का निर्माण किससे किया जाता है मेरे दोस्तों? आ, उसका राइट आंसर डी था। अब राइट आंसर वर्मी कंपोस्ट खाद का निर्माण किससे किया जाता है? केंचुए से, स्पंज से, कोटल से, टेकार्डिया लेका से मेरे दोस्तों। बहुत सिंपल प्रश्न है, केंचुए से किया जाता है। ए ऑप्शन को लॉक कर देंगे अगर ऐसा हूबहू प्रश्न बन जाए तो, ओके ना। चलिए अगला प्रश्न ये रहा, केंचुआ पालन को कहते हैं तो क्या कहते हैं साहब, ये बताना है। और बड़ा सिंपल सा प्रश्न है, केंचुआ पालन को क्या कहा जाता है? वर्मी कल्चर, एक्वाकल्चर या पिचिकल्चर या फिर एपीकल्चर। दोस्तों सही जवाब राइट आंसर केंचुआ पालन को वर्मी कल्चर कहा जाता है। ए ऑप्शन को यहाँ पे आप कर देंगे लॉक, बिल्कुल जिन्होंने भी किया बहुत बढ़िया, अच्छी बात है। नंबर 35 प्रश्न, ये सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न, यकीन मानिए जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ जो होता है वो कौन सा होता है दोस्तों। ऐसे प्रश्न बनने की संभावना जो मैं आपके लिए लेकर आया हूं। संघ प्रोटोजोआ, संघ पोरीफेरा, ए और बी दोनों, या संघ आर्थ्रोपोडा, कौन नहीं जानते साहब। डी ऑप्शन राइट आंसर होगा यहाँ पे सभी भैया बहनों का, संघ आर्थ्रोपोडा हो जाएगा ना। बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न है साहब, राइट आंसर डी ऑप्शन होगा। चलिए नंबर 36 क्वेश्चन भी आपकी स्क्रीन पे है। संघ मोलस्का का आर्थिक महत्व क्या है दोस्तों, ये बताना है। सजावटी उद्योग में है, मोती उद्योग में है, चमड़ा उद्योग में, या वर्मी कंपोस्ट खाद तैयार करने में। तो दोस्तों सही जवाब यहाँ पे आर्थिक महत्व जो है ना ये चमड़ा, सॉरी मोती उद्योग से है, ठीक है। बी ऑप्शन आपका राइट आंसर होगा। बिल्कुल सिंपल प्रश्न दोस्तों, अगर बात करें इसकी तो बी ऑप्शन आपका राइट होगा। नंबर 37 प्रश्न भी आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। दोस्तों क्लास कैसी लगे बाद में अपना फीडबैक बाहर आके जरूर दीजिएगा। नंबर 37 क्वेश्चन, वायुमंडलीय नाइट्रोजन को अमोनिया के रूप में स्थिर करता है। वायुमंडलीय नाइट्रोजन को अमोनिया के रूप में स्थिर करता है राइजोबियम, ठीक है, एजोटोबेक्टर या फिर लैक्टोबैसिलम या मिथेलोजेनिक। राइट आंसर दोस्तों सैंतीस का जाएगा ए ऑप्शन के साथ। ए ऑप्शन लॉक कर लेना दोस्तों, लिख लेना वन लाइनर के रूप में लिख तो सकते हैं ना, इसको याद कर लेना, ठीक है। चलिए दोस्तों अब बात करें ना इसके बारे में, तो राइजोबियम फली वाले पौधे, ठीक है, मटर है, चना है आदि की जड़ों में रहता है। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे आ चुका है। लाख जो होती है ना, लाख, ये लाख एक पक्षी का घोंसला होता है, या एक पेड़ की जड़ होती है, या मछली की शल्क होती है, कीट द्वारा स्रावित पदार्थ होता है। मेरे दोस्तों यही आपका राइट आंसर भी जाएगा। लाख जो होती है ना, ये लाख एक कीट द्वारा स्रावित पदार्थ होती है, ठीक है, तो इसको लॉक कर देंगे डी ऑप्शन। बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न आपकी स्क्रीन पे था और गया। अब उसकी तरह एक और आ गया है, कौन सा रेशम सर्वश्रेष्ठ होता है? दोस्तों इनमें से कौन सा रेशम जो होता है वो सबसे सर्वश्रेष्ठ होता है? जैसे कि अपन पशुपालन पढ़ते हैं और पशुपालन मान लीजिए भेड़ की ऊन पढ़ रहे हैं कि भेड़, कौन सी भेड़ की ऊन सबसे सर्व सर्वाधिक सर्वश्रेष्ठ होती है, उसी प्रकार यहाँ पे एरी रेशम होगा, मलबरी होगा, टसर होगा, या इनमें से कोई नहीं। देखिए दोस्तों यहाँ पे मलबरी हो जाएगा राइट आंसर, बी ऑप्शन को करेक्ट कर लीजिएगा और इसमें भी आप लॉक कर दीजिएगा। आपका लास्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ चुका है, रेशम का कीड़ा एक क्या है दोस्तों? रेशम का जो कीड़ा है वो क्या है? फ्लाई है, वॉर्म है, मोथ है या बीटल है? राइट आंसर जल्दी से बनेगा इसका, तो फ्लाई होगा, वॉर्म होगा, मोथ होगा या बीटल होगा। मोथ होगा ना, सी ऑप्शन बिल्कुल सभी का राइट होगा। बहुत बढ़िया। जिन भी भाई बहनों ने आप पे 40 में से 20 भी सही किए तो अच्छी बात है, लेकिन देखिए बहुत ज़रूरत है ऐसे प्रश्नों की, क्योंकि ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है। अब देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन मैं आपको कर दूं, ठीक है, यहाँ पे लिख ही देता हूं। देखिए डेंगू फैलाने वाला मच्छर कौन सा होता है? डेंगू फैलाने वाला मच्छर कौन सा होता है? ये क्वेश्चन है, डेंगू फैलाने वाला मच्छर जो होता है वो कौन सा होता है दोस्तों? ये क्वेश्चन है आज का आपके लिए, ठीक है। तो जवाब भी सभी भैया बहनें देंगे और दोस्तों इसका जवाब अपन देखेंगे कल। और क्लास कैसी लगी उसके बारे में बाहर आके कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और सामान्य विज्ञान की भी आपके लिए शायद पहली क्लास है, तो दोस्तों इसको शेयर वगैरह जरूर कीजिएगा। क्लास कैसी लगी इस प्रकार से फीडबैक दे देना और शेयर करके लाइक वाइक भी जरूर कर लीजिएगा। और दोस्तों पहली बार है चैनल पे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।